हेलो बच्चों, आप सब कैसे हैं? तो हमने प्रीवियस लेक्चर में जो पढ़ा था कि कोलोइड्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं कि कोलोइड्स कैसे होते हैं और उनकी टाइप क्या है, फोर्सेस के हिसाब से क्या है, डिस्पर्स्ड फेज और मीडियम के हिसाब से क्या है, आपने सब याद कर लिया होगा। और आज हम जो पढ़ रहे हैं कि कोलोइड को बनाया कैसे जा सकता है, कि कोलोइड फॉर्मेशन कैसे की जाती है। तो जो सबसे पहला मेथड हमारे पास है वो कौन सा मेथड है? केमिकल मेथड हम उसको बोलते हैं। केमिकली आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं? तो आपके पास कौन कौन से मेथड हैं, आपको ये चार रिएक्शन ही याद रखनी है। बात समझ गए ना? चार रिएक्शन ही आप याद रखेंगे और इसी पे जो मेथड लिखे हुए हैं आपको यहीं से नाम याद हो जाएगा और चारों रिएक्शन आपको याद हो जानी चाहिए। पहला क्या है? डबल डिकम्पोजिशन, कि आपको ब्रेक डाउन करना है, ठीक है, डबल डिकम्पोजिशन। अब उसमें क्या है, आ, आपके पास ये है आर्सेनिक का ऑक्साइड है, आप बना सकते हैं। आर्सेनिक किस फैमिली का मेंबर है? ये नाइट्रोजन से है और ये ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की आपको पता है फार्मूला क्या बनेगा, इसकी वैलेंसी तीन होती है तो यहाँ तीन लिख दो, ऑक्सीजन की कितनी होती है दो, तो ये दो हो जाएगा। अब ये है हाइड्रोजन सल्फाइड, बात समझ गए, हाइड्रोजन ये सल्फाइड है। अब यहाँ ये किसको है, ये इसको डिस्प्लेस कर देगा ऑक्सीजन को और ये बन जाएगा एच टू ओ और A S two S three, ठीक है, सल्फाइड। आप जो ये देख रहे हैं ये सारी चीज़ें ऐसी दिखाई पड़ती हैं। फिर ये सब कुछ मिलाने के बाद हमें ऐसे ये कोलोइड बनते हुए ऐसे नज़र आएंगे, ठीक है। ये अलग अलग तरीके के कोलोइड हैं, जैसे ये एल्यूमिनियम का है, ये कॉपर का है, ये निकल का है। तो ऐसे ये कोलोइडल रेंज में आते हैं, तब आप इनकी रिएक्शन करते हैं, रिडक्शन हो सकता है, ऑक्सीडेशन हो सकता है, हाइड्रोलिसिस हो सकता है। अब ये क्या है, एस ओ टू और एच टू एस की बात की गई है, एस ओ टू और ये एच टू एस ऑक्सीडेशन किया गया, ऑक्सीडेशन। अब ये क्या हुआ, ये तो सल्फर में चेंज हो गया और ये एच टू ओ बन गया है, ठीक है। अब सल्फर देखो एक कोलोइडल रेंज में तब ये रिएक्शन हम करते हैं तब ये कोलोइड फॉर्म होता है, हम कोलोइड ही फॉर्म कर रहे हैं। तो हमने क्या किया है कि एस ओ टू प्लस में एच टू एस ऑक्सीडेशन हुआ, सल्फर फॉर्म हुआ, एच टू ओ फॉर्म हुआ। यहाँ पे ए एल, यहाँ पे ए you C L three और ये फॉर्मेल्डिहाइड एच टू ओ रिडक्शन हुआ और ये इसका सोल बन गया, कोलोइड ये बन रहे हैं, बात समझ गए ना, कोलोइड ये फॉर्मेशन हो रही है। और ये आपको रिएक्शन मेनली ध्यान रखनी है, ऊपर वाली आप याद रखें ना करें, मेथड याद कर सकते हैं, hydrolysis, oxidation, reduction, oxidation, reduction और हाइड्रोलिसिस, ये तो याद रहेंगे ही, एक डबल डिकम्पोजिशन। अब देखो क्या है कि तब आप F E C L three chloride है, आप किसी और चीज़ का भी ले सकते हैं, A L C L three ले सकते हैं, या आप एजी का ले सकते हैं, एयू का ले सकते हैं, किसी का भी लें आप। जैसे ऊपर एयू का ले रखा है, ए जी सी एल थ्री भी ले सकते हैं। फिर इसकी क्या कर रखी है, हाइड्रोलिसिस कर रखी है। एच टू ओ क्या बन जाएगा ये, एफ ई ओ एच का थ्राइस और एच सी एल बाहर। बात समझ गए, ये किससे हुआ है, हाइड्रोलिसिस मेथड से। अब देखो एक हमारे पास वैसे और कौन सा तरीके का मेथड हो सकता है, मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड हम उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड। मैकेनिकल का मतलब क्या है कि आप कोई फोर्स लगाएंगे। ये केमिकल मेथड में आपको इतना ही करना है। आप क्या करेंगे, आप कोई फोर्स लगाएंगे। फोर्स कैसे, आपने देखिए चक्की जो पुराने टाइम में जो होता था ऐसे, वो चक्की piecing and piecing and piecing, ठीक है, उसमें ऐसा कुछ सिस्टम होता है। और यहाँ जो गेहूं है, मान लीजिए ये तो बहुत बड़े पार्टिकल्स है ना गेहूं तो, अब इसको तब हम क्रश करते हैं, इसको पीसना शुरू करते हैं तो आटा बनना शुरू हो जाता है जो कि बहुत छोटे साइज़ का होता है। था तो कोई बड़ा सा पार्टिकल, अब हमने उसको किस रेंज में ले आए, हम कोलोइडल रेंज में ले आए, ठीक है ना। तो मैकेनिकल मेथड जो होता है, मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन, उस मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड भी बोला जाता है। नेक्स्ट मेथड क्या है, ब्रेडिक्ट आर्क मेथड, जिसको इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड भी बोला जाएगा। अब देखो ये आपको इमेज दिखाई पड़ रही होगी। आपको क्या करना है, इसमें दो सिस्टम होते हैं वैसे तो। ये जो इलेक्ट्रोड लगाए गए हैं ये आपको दिख रहे हैं, ये क्या है, इलेक्ट्रोड मेटल के इलेक्ट्रोड हैं। आपको पहले बहुत हाई वोल्टेज देनी है, बहुत हाई वोल्टेज यहाँ पे रखनी है और यहाँ रखनी है बर्फ़, यहाँ क्या रखनी है, बर्फ़ रख देनी है। अब ये क्या हम कर रहे हैं, पहले तो बहुत ज़्यादा हीट कर रहे हैं। अब पहले क्या होगा कि अगर आप बहुत ज़्यादा हीट देते हैं, बहुत ज़्यादा वोल्टेज देते हैं, तो एक मेटल का पीस है, फिर वो क्या है, छोटे छोटे पार्टिकल्स में ब्रेकडाउन होना शुरू हो जाएगा। आप बॉन्ड तोड़ रहे हैं, पूरा एक मेटल का पीस है, आप बहुत ज़्यादा एनर्जी दे रहे हैं यहाँ पे, तो छोटे छोटे पार्टिकल्स में ब्रेकडाउन होगा। अब इतने भी छोटे ना हो जाए कि वो कोलोइडल रेंज में ना आए, तो हम नीचे जैसे ये हमने क्या रखा है, हमने ये आइस रखी है, आइस बात यहाँ पे लिखा गया है, और ये डिस्पर्सन मीडियम है। मीडियम तो चाहिए ना, तभी तो कोलोइड दो ही चीज़ों से बनता है, डिस्पर्स फेस्ड और मीडियम से बनता है। तो क्या है, जैसे वो छोटे छोटे पार्टिकल्स आएंगे तो फिर वो यहाँ क्या होना शुरू हो जाएंगे, कंडेंस होना शुरू हो जाएंगे, और फिर किस रेंज में आ जाएंगे वो, कोलोइड रेंज में। तो इसको क्या बोलते हैं आप, ब्रेडिक्ट आर्क मेथड, ठीक है। वो बिल्कुल ही छोटे छोटे पार्टिकल्स, आप आपके पास रोड है, एक तो आप क्या करें, उनको बहुत ज़्यादा एनर्जी दे के और छोटे पार्टिकल्स में तोड़ दे, या आप ऐसे कर दें इतनी हाई वोल्टेज दे कि उनको वेपर फॉर्म में कन्वर्ट कर दें। तो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा तो नीचे आके कंडेंस हो जाएगा और किस फॉर्म में बन जाएगा फिर, हाँ, कोलोइडल रेंज में पहुंच जाएगा। किस रेंज में पहुंच जाएगा? कोलोइडल रेंज में। यही कौन सा मेथड है? Benedict arc method. अब ये मत भूल जाना कि ये भाई किस काम आता है, ये कोलोइडल फॉर्मेशन के लिए काम आता है। किस काम आता है? कोलोइडल फॉर्मेशन के लिए। तो नेक्स्ट मेथड हमारा क्या है? पेप्टाइजेशन। पेप्टाइजेशन में क्या है कि आपको प्रेसिपिटेट बनाना है, वो जो नेचुरल था वो कोलोइडल रेंज में नहीं। हम उसको कैसे बनाएंगे कि आपने जैसे ही उसमें कोई भी एक सॉल्यूशन डाला, आप डिस्पर्स्ड फेज था, डिस्पर्स्ड मीडियम था, दोनों आपके पास हैं, फिर स्पेसिफिक एक एजेंट डालना पड़ेगा कि उसको क्या बना पाए उसके, हाँ, उसको पेप्टाइजिंग एजेंट हम बोलते हैं। कोई इलेक्ट्रोलाइट आप डालें जो उसको क्या कर पाए, कोएगुलेट कर पाए, उसको एक रेंज में ला पाए। पहले वो नहीं है, जैसे एफ ई ओ एच थ्राइस का हम नाम ले रहे हैं बार बार, ये इसमें आता है और फिर इसमें आपको कोई एक इलेक्ट्रोलाइट डालना पड़ेगा तब जाके ये ऐसे कोलोइडल रेंज में आएगा। इसी को आप क्या बोलते हैं? पेप्टाइजेशन मेथड। और एक तरीका है फॉर्म करने का, किसको? कोलोइड्स को फॉर्म करने का। फिर क्या है? प्योरिफिकेशन। आप कोलोइड्स को प्योरीफाई कैसे कर सकते हैं? सबसे आसान तरीका प्योरिफिकेशन में, जिसको डायलिसिस बोला जाता है। क्या बोला जाता है? डायलिसिस। डायलिसिस क्या है? जिसकी किडनी खराब हो जाती है उसके लिए यूज़ किया जाता है। अभी आप डायग्राम देख रहे होंगे, पर एक प्रॉपर्टी आप सुने पहले, किस चीज़ की प्रॉपर्टी सुननी है? कोलोइड्स की। एक होता है कोलोइड और एक होता है क्रिस्टलॉइड। क्या होता है? एक कोलोइड होता है और एक क्रिस्टलॉइड होता है। ये क्रिस्टलॉइड है। तब अपना जो ब्लड है, अपना जो ब्लड है जिसकी किडनी ख़राब हो जाती है, मान लीजिए ये आप अंदर का ब्लड की बात कर रहे हैं कि हमारा ब्लड कैसा हो गया है, उसमें बहुत ज़्यादा गंदगी इकट्ठी हो गई है। गंदगी के मतलब क्या है, बहुत सारे ब्लड वेसल्स तो अपनी क्या है, आरबीसी तो है ही है, साथ में क्या आ गए हैं यहाँ पे, यूरिया है, एन ए सी एल आ गया, सॉल्ट हो गया, अम, अमीनो एसिड्स हो गए बहुत सारे। तो ये हमारे ब्लड के लिए अच्छे नहीं हैं। अभी हमारे शरीर में एक्यूमुलेट हुए तो हमें कोई ना कोई प्रॉब्लम देंगे। तो इनको क्या करना है, यहाँ से प्योरीफाई करना है, अलग करना है। अब आप ये देखें कि रेंज हमने पढ़ी थी कि एक नैनोमीटर से हज़ार नैनोमीटर तक इनकी रेंज होती है। तो हमें करना क्या है कि इसको एक पर्चमेंट मेम्ब्रेन में, पर्चमेंट मेम्ब्रेन या आप एनिमल मेम्ब्रेन की बात करें, एनिमल मेम्ब्रेन किसको बोलते हैं? जैसे अपनी जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, जो लिविंग जो एनिमल होता है, जो एनिमल है उसकी आपको मेम्ब्रेन लेनी है, वही उसको आप एनिमल मेम्ब्रेन, वेजिटेबल मेम्ब्रेन, ये दोनों नाम दिए जाते हैं। तो इसके अंदर क्या है, हम भर के, क्योंकि हम अपनी सेल की बात कर रहे हैं ना, सेल की मतलब वो वेसल से ही निकाला जाता है, तब डायलिसिस किया जाता है तो उसी के अंदर होगा। ये तो हम एक एक्सपेरिमेंट के रूप में देख रहे हैं। तो ये इम्प्योरिटी वाला ब्लड है, इसके अंदर इम्प्योरिटी है यहाँ पे, तो उनको बाहर कैसे निकाला जाए, तो इनको बोलते हैं क्रिस्टलोइड, जो कि इम्प्योरिटी है। अब इनकी एक खास बात है कि जो कोलोइड होते हैं अपने, जो कोलोइड होते हैं मतलब जो अपनी आरबीसी है, जो अपना ब्लड है वो कोलोइड होता है और वो इस मेम्ब्रेन से बाहर नहीं निकल सकता। अब इसका कारण क्या होगा, मेम्ब्रेन से कोई चीज़ बाहर कैसे नहीं निकल पाती? अब मान लीजिए ऐसी मेम्ब्रेन है और उसका साइज़ ऐसा है, तो इसमें तो आप कोई पार्टिकल डालें तो छोटा सारे ऐसे निकल जाएंगे, बात समझ गए ना। अब इससे कोई बड़ा पार्टिकल हो, इससे क्या हो, कोई बड़ा पार्टिकल हो, तो क्या इसमें से बाहर जा पाएंगे? नहीं जा पाएंगे। तो एनिमल मेम्ब्रेन के पोर बहुत छोटे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, तो कोलोइड उससे बड़ा है तो वो तो इसमें से बाहर नहीं जा सकती है, बात समझ गए ना। कोलोइड इसमें से बाहर नहीं जाएगा, क्रिस्टलॉइड बाहर चला जाएगा, जिसकी वजह से जो गंदगी है सारा, जो NaCl है, अमोनिया है, यूरिया है, सब कुछ बाहर चला गया, अंदर सिर्फ क्या बच गया हमारे पास, अपनी आरबीसी बच गई, जो अपना ब्लड था वो साफ हो गया। बस क्या फिर से समझो क्या बोला गया है कि ये एक सिंपल डिफ्यूज़न है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ ये प्रोसेस होता है। क्या है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ। तो डायलिसिस में क्या है, आपको क्या सिस्टम बनाना है, वो मशीन कैसी होती है जो इसको हम इलेक्ट्रोडायलिसिस, क्योंकि अगर हम नॉर्मली करने की कोशिश करेंगे तो बहुत स्लो स्लो होगा, हमें फास्ट कराना है तो हम इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प लेते हैं ये काम कराने के लिए। एक तो अंदर का सिस्टम जो हमारे ब्लड में होता है, अपनी वेसल्स हैं जो कि इम्प्योरिटी वाले ब्लड से भर चुकी हैं। एक हमने यहाँ पे क्या ले लिया, आप डिफ्यूज़न जानते हैं, ये बताइए पहले क्या होता है। किसी चीज़ की मूवमेंट, किसी चीज़ की भी मूवमेंट हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ कोई भी चीज़ तब मूव करती है, उसको आप क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़न बोलते हैं। अब यहाँ क्या है, ये मैंने बताया था कि कभी भी कोई जो अपना कोलोइड है वो इस मेम्ब्रेन से तो पास हो नहीं सकता है, जो एनिमल मेम्ब्रेन है, क्योंकि इसका साइज़ बहुत छोटा होता है और जो अपने कोलोइड हैं उनका साइज़ बड़ा है, तो वो पास कैसे होगा, इतने इतने पोर्स हैं उसमें से तो निकलेगा कैसे, नहीं निकल सकता है। पर जो NaCl है वो सब कुछ बाहर निकल जाएगा और ये कंसंट्रेशन के बेसिस पे होता है। यहाँ पे पानी रख दिया गया है। क्या रख दिया गया है? पानी को। और वो साफ़ सुथरा पानी है। अब यहाँ नमक ज़्यादा है, यहाँ ज़्यादा है, यहाँ कम है, तो पानी कहाँ से कहाँ मूव करेगा? हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ। बस इसी को हम इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे लगा दी गई और फिर वहाँ पे क्या हो गया, वो प्रोसेस हो रहा है। इलेक्ट्रोडायलिसिस हम बोलते हैं, हमारे जिसकी किडनी ख़राब हो जाती है उन लोगों का ब्लड ऐसे ही साफ़ किया जाता है। बात समझ गए? इलेक्ट्रोडायलिसिस इसको बोला जाता है। फिर क्या है? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। क्या है? Ultra filtration. आप मेम्ब्रेन के हिसाब से देखें कि सबसे छोटा साइज था किसका, किसका साइज था? ट्रू सॉल्यूशन वाले पार्टिकल्स का। अब अगर फिल्टर पेपर से किसी चीज़ को पास करने की कोशिश करें, फिल्टर पेपर से, फिल्टर पेपर का साइज के जो पोर्स होते हैं वो इतने बड़े बड़े हैं, ठीक है ना, बहुत बड़े हैं, उस, उसका साइज़ बहुत बड़ा है। तो ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल इतने छोटे छोटे तो निकल के भाग जाएंगे, पास हो जाएंगे, बिल्कुल पक्का हो जाएंगे, यहाँ से तो गए। अब कोलोइड भी इतना ही है, इतना भी बड़ा नहीं है वो, तो वो तो इसमें से भी पास हो जाएगा। तो हमने तो नाम दिया इसका क्या? Ultra filtration. अल्ट्रा मतलब भाई कुछ ज़्यादा ही है। अब वो कैसे हो सकती है? इसको हमारे पास फिल्टर पेपर है, उसको इस रेंज में लाना है, उसके पोर्स को। ये पोर है मान लीजिए, ये आपकी कोई चीज़ है। अब आपको क्या करना है, आपको एक जगह बनानी है कि इसके पोर्स को इतना मैं कुछ छोटा कर दूं और यहाँ कुछ हम भर दें। ऐसा कुछ कर सकते हैं हम? कर सकते हैं भाई, यहाँ कुछ इनके पोर्स में आ, कुछ डाल दिया जाए, कुछ ऐसा हो जाए कि इनके पोर्स को मैं हम भर दें। मान लीजिए ये पेपर है और इसमें इतने इतने पोर्स हैं और उनको आपको क्या बोल दिया गया, इनको छोटा कर लाओ भाई, उनको छोटा कर लाओ। तो आप क्या कोशिश करेंगे, कैसे उनको छोटा कर सकते हैं? वो आपको नहीं करना, वो केमिकली आपको करना है। तो उसमें क्या मिलाया जाता है, चार परसेंट नाइट्रोसेलुलोज मिलाया जाता है। क्या है? चार परसेंट नाइट्रोसेलुलोज, और फिर उसको किसके साथ मिला दिया जाता है? अल्कोहल और ईथर के साथ। किसके साथ? अल्कोहल, अल्कोहल और ईथर के साथ। चार परसेंट नाइट्रोसेलुलोज और फिर अल्कोहल ईथर, इनका मिक्सचर मिलाया जाता है। इस जो मेम्ब्रेन है, इस फिल्टर पेपर को उसमें डुबाओ, और वो परमानेंट नहीं हुआ है, वो चेंज वो अभी परमानेंट नहीं हुआ है, वो हार्ड नहीं हुआ है, अभी वो कच्चा है। तो उसको फिर फॉर्मेल्डिहाइड में डाला जाता है। क्या किया आपने, पेपर लिया, आपको पता चला भाई ये तो इसके तो कैसे साइज़ हैं, इसका साइज़ तो बड़ा है, इसमें तो कोलॉइड है भाई, वो जेल में हमने बंद कर रखा, वो तो भाग जाएगा इसमें से। तो आपको ऐसी जेल बनानी है, ऐसा बनाना कि वो इसमें से निकल ना पाए, कोलोइड पार्टिकल इसमें से ना निकल पाए। तो आपने क्या किया, उसको चार परसेंट नाइट्रोसेलुलोज में अल्कोहल और ईथर का मिक्सचर था उसमें डुबाया, वो अभी परमानेंट नहीं हुआ है, बात समझ के ना, क्या पता भाई कोलोइड सनी देओल हो, बात और वो उसमें से निकल के भाग जाए उसको तोड़ के। तो हमें क्या करना है, उसको परमानेंट करना है। तो परमानेंट हार्डनिंग के लिए आप उसमें क्या मिला देते हैं, फॉर्मेल्डिहाइड में से उसको निकाल लाते हैं, तो उसकी हार्डनिंग हो जाती है। अब सनी देओल नहीं तोड़ सकता, दारा सिंह तो वो दारा सिंह है नहीं <coughs> ठीक है ना, तो सनी देओल तो नहीं तोड़ेगा अब उसको, कोलोइड अब उसमें से बाहर नहीं निकल सकता। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ हमें, अब सॉल्यूशन है हमारे पास, आपने मेम्ब्रेन, अ, ये फिल्टर करा रहे हैं, जैसे आप इसमें देखिए ये सारे पार्टिकल्स हैं, इसमें ये पर्पल वाले हैं, येलो वाले हैं, इसमें से कोलोइड तो अब बाहर जा नहीं सकता। अब इसमें से क्या है, ये मेम्ब्रेन हमने लगाई है, इसमें से कोलोइड तो बाहर अब जा नहीं सकते। अब ये जो और पार्टिकल इसमें हैं, जो इम्प्योरिटी होगी वो इसमें से निकल के भाग सकते हैं। देखिए ये येलो अब यहाँ आ गए हैं, तो यहाँ पे जो आपका सॉल्यूशन था उसमें कोलोइड पार्टिकल्स थे और कुछ इम्प्योरिटीज़ बाकी थी। अब हमने क्या किया, यहाँ पे एक अल्ट्रा फिल्ट्रेशन वाली मेम्ब्रेन बनाई और फिर क्या किया, उस पर आपने जो भी सॉल्यूशन आपके पास था उसमें मेम्ब्रेन लगाई और फिर पास होना शुरू हो गए और यहाँ पे तो पहुँच गए जो इम्प्योरिटीज़ थी, और यहाँ सिर्फ आपका क्या बच गया, बोलो क्या बच गया, कोलोइड बच गए। तो ऐसे हम क्या करते हैं, प्योरीफाई करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, प्रॉपर्टीज़ ऑफ कोलोइड। कोलोइड की प्रॉपर्टी क्या है। अब आपने कोलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ी है, कौन से चैप्टर में पढ़ी है, सॉल्यूशन वाले चैप्टर में, सेकंड चैप्टर सॉल्यूशन वाले चैप्टर में आपने पढ़ी है। अब कोलोइड क्या चीज़ शो कर सकता है हमें वो देखना है। देखो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी वो होती थी, होती हैं, अभी भी हैं ही, वो नंबर पे डिपेंड करती हैं। कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल के ऊपर, जो नंबर होगा उसके ऊपर डिपेंड करती हैं। अब एक बार ध्यान दीजिएगा इस बात के ऊपर, आपके पास कोलोइड है, कोलोइड कैसे बनता है, मान लो आपके पास बीस मॉलिक्यूल हैं, टोटल सॉल्यूशन में आपके पास कितने हैं, बीस मॉलिक्यूल हैं। यहाँ पे आपका ट्रू सॉल्यूशन है, यहाँ आपका कोलोइड है, और यहाँ हमने टोटल कितने मॉलिक्यूल माने, बीस मॉलिक्यूल हमने यहाँ पे बना लिए। ट्रू सॉल्यूशन में और कोलोइड में क्या फ़र्क है भाई, इसके तो बीस के बीस मॉलिक्यूल यहीं रहेंगे, पर इसको अगर कोलोइड में आना है तो बीस की जगह कितने हो जाएंगे, दस हो जाएंगे, क्योंकि दो जुड़ के, दो जुड़ के एक पार्टिकल बनाएगा तब जाके वो कहीं कोलोइडल रेंज में आएगा।
तो क्या हुआ, नंबर ऑफ पार्टिकल कम हो गए, मतलब कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की जो भी वैल्यूज आएंगी वो कोलॉइडल में क्या आएंगी, कम आएंगी। कोलॉइडल पार्टिकल्स के लिए कोलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या आएंगी, कम आएंगी। और कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज आपने पहले में पढ़ी होंगी, चार थी, ऑस्मोटिक प्रेशर है, लोवरिंग अपना जो वेपर प्रेशर है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट और एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। अब इसको इम्प्लीमेंट करके देखें, मान लो एलिवेशन का मतलब क्या है, ज़्यादा होना बॉइलिंग पॉइंट का। अब ज़्यादा का मतलब कोलॉइडल में देखें, मैंने बोला कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नंबर पे डिपेंड करती हैं, और ज़्यादा अगर नंबर होगा तो एलिवेशन बढ़ेगा भी, उसी का बॉइलिंग पॉइंट उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा जिसका नंबर ज़्यादा होगा। जिसका नंबर ज़्यादा होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट भी उतना ही बढ़ेगा। ट्रू सॉल्यूशन में 20 पार्टिकल, कोलॉइडल में 10 पार्टिकल, तो बोलो एलिवेशन किसका ज़्यादा होगा, ट्रू सॉल्यूशन का ज़्यादा होगा, कोलॉइड का नहीं होगा। बात समझ गए ना, कोलॉइड का ज़्यादा नहीं बढ़ सकता क्योंकि वो नंबर पे डिपेंड करती है कोलिगेटिव प्रॉपर्टी। बात समझ गए, बहुत अच्छे। फिर क्या है, टिंडल इफेक्ट। टिंडल इफेक्ट क्या है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। आप ये देखें डायग्राम, इसमें क्या दिखाई पड़ रहा है कि जो दूसरे वाला ग्लास है उसमें से तो लाइट पास हो रही है, इस वाले ग्लास में से नहीं हो रही। तो इसका कारण क्या है कि इस वाले ग्लास में कोलोइडल सॉल्यूशन है। कैसा सॉल्यूशन है, कोलोइडल। मतलब आप इधर अपना रखिए जिसमें आपने चीनी मिला रखी है पानी में, इधर आप दूध भी रखें, तो यहाँ से आपको लाइट इसमें से पास होती हुई नज़र नहीं आएगी, इसमें से लाइट पास हो जाएगी, आपको ब्लू कलर दिखाई पड़ेगा तब आप मिल्क में से पास करेंगे। बात समझ गए ना। तो इसका मतलब क्या है कि कोलोइडल रेंज के पार्टिकल इतने हैं कि वो क्या कर सकते हैं, लाइट को स्कैटर कर सकते हैं। जैसे कि आप गाड़ी चलाते हैं, आपने देखा होगा लाइट अगर आप ऑन करते हैं, ऐसा तो नहीं है कि वो बिल्कुल सीधी जाती है और वो फैल जाती है, आपको पूरा एरिया नज़र आ रहा है। तो इसका कारण क्या है कि वहाँ डस्ट पार्टिकल्स होते हैं और डस्ट पार्टिकल्स कोलोइडल रेंज के होते हैं। किस रेंज के होते हैं, कोलोइडल रेंज के होते हैं। तो इसी वजह से लाइट को क्या कर देते हैं, स्कैटर। तो इस वाले ग्लास में इसी वजह से हुआ क्योंकि इसमें क्या है, कोलोइडल सॉल्यूशन है। अभी आपने देखा भी होगा, आ, कई बार हम एक अंधेरे से कमरे में होते हैं, बंद है बिल्कुल कमरा, पर वहाँ एक कोने में से कहीं से रोशनी आ रही होती है, कहीं से क्या आ रही होती है, रोशनी आ रही होती है। तो उसमें से आप क्या देख पाते हैं, उसके बीच के रास्ते में उस लाइट में जितने पार्टिकल्स हैं आपको दिख रहे हैं। तो कारण भी तो वही थे ना कि जो लाइट ऐसे स्कैटर हो रही है, ठीक है ना। तो इसको टिंडल कोन बोला जाता है। लाइट ऐसे आती है ना तो ये क्या बनता है, टिंडल कोन इसको बोला जाता है, और इसको हम टिंडल इफेक्ट बोलते हैं। सबको समझ में आ गया? तो ये कोलोइडल पार्टिकल की ही प्रॉपर्टी है अपनी कि वो पार्टिकल वो लाइट को क्या कर देते हैं, स्कैटर कर देते हैं, फैला देते हैं।
टिंडल इफेक्ट के लिए एक कंडीशन भी होती है, इनके लिए कंडीशन भी होती है कि जो पार्टिकल हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं डिस्पर्स्ड पार्टिकल्स, उनका डायमीटर इतना भी छोटा नहीं होना चाहिए, वेवलेंथ के कंपैरिजन में ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए कि ट्रू सॉल्यूशन आप डाल रहे हो और आप सोच रहे हो कि वो टिंडल को, कौन बनाने वाला है, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट शो नहीं करते हैं। स्कैटरिंग ऑफ लाइट सिर्फ कौन शो कर रहा है, सस्पेंशन भी शो करता है, और कौन करता है, कोलॉइडल पार्टिकल भी शो करते हैं। अब ये देखिए क्या है, ब्राउनियन मूवमेंट है, पार्टी चल रही है यहाँ, आप देख सकते हैं ब्राउनियन मोशन। यही अपने जो पार्टिकल्स हैं, कोलॉइडल पार्टिकल हैं, इनका जो मोशन होता है, आपने टिंडल कोन में तो वो कमरे में बंद में ऐसे वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स दिखाई देते हैं, तो आपने देखा होगा, देखो इनके मूव्स देखो डांस के, तो ये कैसे हैं, जिग जिग ये डांस कर रहे हैं, इनकी पार्टी जिग जिग चल रहे हैं। तो इसी मोशन को क्या बोलते हैं, ब्राउनियन मोशन। ये साइंटिस्ट थे ब्राउनियन जिन्होंने इसको देखा था पानी में, वैसे पॉलन ग्रेन की मूवमेंट उन्होंने देखी थी, तब उन्होंने इसका नाम दिया था ब्राउनियन मूवमेंट, ठीक है ना। तो जो जिग जैग जो मूवमेंट होती है उसी को आप क्या नाम देते हैं, ब्राउनियन मूवमेंट। तो डांस पार्टी में कोई सीधे डांस तो करता नहीं है, तो ये पार्टिकल्स डांस कर रहे हैं, तो zig zag movement of colloidal particles is Brownian movement.